नमस्कार दोस्तों सबको रादे रादे तो दोस्तों आज हमारे हाँ बन रहा है पीजा जिसके लिए हमने क्या किया है ये मार्केट से पीजा बेस ले आए हैं और अभी उसके अंदर और क्या-क्या इंग्रीडियन डलेगा उसकी तियारी हो चुकी है तो दोस्तों हमने पहले ये प्याज काट लिया है साथ में सिम्ला मिर्च है और ये हरी मिर्च है दोस्तों ये हमने अपनी त्यारी कर ली और इसमें जो जो मसाले डलेंगे वो भी हमने रेडी कर लिया है ये है सेजवान चटनी और ये है वेज मयोनीज वो भी तंदूरी तंदूरी वेज मेयोनीज है इसमें डाएगा स्नापिन का पेरी-पेरी मसाला फिर इसमें जाएगा चीजी गार्लिक मसाला इसमें जाएगा ये पास्ता मिक्स मसाला और ये जाएगा इसमें चिलिक ले और दोस्तों साथ में जाएगा ये अपना मौत्रेला अमूल चीज तो हम ने लागे रखा दोस्तों और उसके साथ जायागा यह हमारा ये हमारा जायागा इसमें स्टूीट कॉर्ण तो ये सारे हमारे जो है इंग्रिडियेंट्स जो है डाएंग ये हमारे पिज़ा में तो दोस्तों अभी इसकी हम आपको प्रेपरेशन अभी स्टार्ट करते हैं तो अभी हमारा इधर हमने कड़ाई गरम होने के रख दिया है और इसके में कड़ाई में डाल दिया है नमक जो कि इसके साथ गरम हो जाएगा और ये हमने ये बेज के लिए रख लिया है दोस्तों जो कि उसके भाव से पकेगा कि हम अपना पीजा तैयार करने के स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम अपना पीजा बेस ले लेते हैं और पीजा बेस को लेने के बाद हम अभी क्या करेंगे कि जो भी हमारे पास इंग्रीडियन्ट है वो इस पीजा बेस में जायागा तो सबसे पहले हम इसमें लेंगे से इस ब्रेट के ऊपर हम पूरी तरह से इसे उपर कर देंगे पहला देंगे क्योंकि अगर इसको नहीं इसके ऊपर डालेंगे तो फिर वो टेस्ट नहीं आगा तरह से पर धूमरा तो साथ में यह जाएगा वेज तंदूरी म्योणिज दोस्तों ग्युत के जवाब हमने प्याज का पूरा एकदम लेयर लगा दिया है दोस्तों और अब इसके साथ जाएगा हमारा कैपसिकम जो की सिमला मिर्श है जो इसके उपर हमारा दिखे अब देखें बेस कितना सुन्दर दिखने लगा है और अब इसके उपर जाएंगे सारी ये मसाले पहले इसमें गया है अपना गार्लिक चीज ब्रेड मसाला फिर अभी ये जा रहा है हमारा गार्लिक चीज ब्रेड मसाला चला गया दोस्तों और इसको पूरी दर से फैलाइंग मसाले की जगर नहीं रखेंगे फूरी तरफ से पूरे बेस को कवर कर लेंगा आप यह और गया अपना चीली फ्लेक्स गया दीखे कितना सुंदर देख रहा है और अब इसमें यह गया है पेरी पेरी मसाला गया है दोस्तों यह देखें दूसरों कितना सुन्दर दिख रहा है और अब यह हमारा जा रहा है स्वीट कॉर्ण स्वीट कॉर्ण हमारा इसके उपर पूरी तरह से स्वीट कॉर्ण को हम फैला देंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि अब इसमें हमारा जाएगा अमूल चीज जो की पूरे हम ब्रेड को कवर कर लेंगे पूरे ब्रेट को हम अमूल चीज से कवर कर लेंगे और पूरी तरह से इसको इसमें क्योंकि जो चीज जितना आप डालेंगे उतना ही आपका जो है वीजा बहुत टेस्टी और यमी बनेगा तो इसमें पूरी तरह से हम चीज डाल लेंगे और पूरे अपने cover कर लेंगे अपने base को ये दिखेंगे दोस्तों कितना लाजबाब कितना सुन्दर दिख रहा है और घर पे बनाईए दोस्तों बहुत टेस्टी और बहुत एमी बनता है और हमारी अभी कड़ाई जो है वो गरम हो चुकी है साथ में हमने नमक डाला था थोड़ा उसको फैला लेंगे हम नमक को ताकि उससे चारो तरफ नमक फैल जाए कड़ाई में ताकि उसे भाफ जो मिलेगा तभी हमारे पीज़ा बढ़ियां से पकेगा तो हमारे देसी ओवन भी तयार हो गया है जो घर पे हमने अपने अवन तयार किया हुआ है अब हम ये अपना जो पीजा बेस है अब इसको हम उठा करके अपने हम देसी अवन में इसको हम ट्रांसफर कर देंगे हमने देखिए अपने देसी अवन में इसको रख दिया है और उपर से दुबारा सारे के सारे मसाले जो हैं, हम इसके उपर स्प्रेट कर देंगे, जैसे पेरी-पेरी मसाला हो गया, जैसे ब्रेट गर्लिक हो गया, और इसमें पास्ता मिक्स हो गया, और ये सारे के सारे जो हैं, हम इसमें इसको स्प्रेट कर देंगे, और इसके बाद क ही चुका है कभी दो मिनट और हम छोड़ेंगे इसको ताकि हमारो जो है पूरी तरह से वेजी है वह पक जाए और उसके बाद से जो यह मुझाला चीज है वह पूरी तरह से इसमें स्प्रेड हो जाए पर मैं हम खोल कर दिखाते हैं दोस्त यह देखिए अधिक कर दोस्तों देखिए हमारा जो पीजा है पूरी तरह से बनके रेडी हो चुक है अब हम जा रहे हैं इसको टेस्ट करने और इधर पावनी भाग गई है पावनी आया यह देखिए आपके लिए पीजा बनके रेडी है तो दोस्ते यह देखिए हमारे घर में चार मेंबर और चार स्लाइस निकली हुई है पीजा की और इधर कव्यांस भी आ गया है और दोस्तों आप जैसा हमने वीडियो में दिखाया है बनाया आप बिल्कुल उसी तरह से अगर बनाते हैं तो आपका पीजा टेस्टी यमी और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा हमारा यह रही पावनी। कैसे टेस्ट करकेökज पर ऐख है होई है हुं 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 हम ब्ल inom इसमारी आप यह रहा दोस्तों हमारा पीजा तो अभी हम जा रहे हैं देखिए हमारा पीजा ओं हम व्लूप आधा तस कarna दोस्तों आप लोगवी अपने घर में टेस्ट करिये। झाल झाल